निन्यानवे साल पुरानी संसद जो कि बिल्कुल झज्जर होने वाली थी और प्रधानमंत्री ने उसका ख्याल रखते हुए एक नई संसद का निर्माण किया है और इतिहास में मतलब सुनहरी अक्षरों में अपना नाम दर्ज कराया है। दूसरी तरफ Nitish Kumar जी हों, केजरीवाल जी हों या विपक्ष हो या कोई और हो, वो उनके पास कोई मुद्दा नहीं है, उनके पास Modi जी के खिलाफ कोई मुद्दा नहीं है। और मैं बहुत इंटरव्यू देख रहा हूं जिसमें कह रहे हैं कि Modi जी को उद्घाटन नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? पार्लियामेंट के मेंबर हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं। मैं नेताओं से पूछना चाहता हूं, ऐसे कई राज्य हैं जिसमें आपने शिलान्यास किया लेकिन उसमें उपराज्यपाल को आपने आमंत्रित नहीं किया, तो क्या आप अपने गिरमान में मतलब झांकिए ना। पहले आप Congress के लोगों ने उद्घाटन किया, उसके बाद जो है Mamata दीदी ने उद्घाटन किया तो जब गवर्नर को नहीं बुलाया, और उसके बाद कई उद्घाटन ऐसे हुए जिसमें हमारे गवर्नरों को नहीं बुलाया गया। तो हमारे देश के प्रधानमंत्री ने एक इतिहास रचा है और आने वाली पीढ़ी देश के प्रधानमंत्री को सुनहरे अक्षरों में याद करेंगी। और इसी बौखलाहट के चक्कर में ये 20-22 कुछ भी नहीं है, इनके साथ कुछ लोग नहीं है। ये सोच रहे हैं कि हमारे साथ बहुत लोग हैं, देश के प्रधानमंत्री के साथ हजारों करोड़ों लोग हैं।
देश के प्रधानमंत्री कल नरेंद्र Modi कल नए संसद भवन का उद्घाटन करने जा रहे हैं, पर उससे पहले ही विपक्ष लगातार नए संसद भवन को लेकर लगातार सियासत कर रहा है। जहां 22 से ज्यादा गुटों ने कहा है कि कल हम इसका विरोध करेंगे, तो वहीं दूसरी तरफ जंतर मंतर पर बैठे हुए पहलवानों का कहना है कि वो नए संसद भवन का घेराव करेंगे। इस पूरे मामले पर विस्तार से बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं शकील सैफी जी। सर, सालों बाद देश के लिए नया संसद भवन मिलने जा रहा है, तो फिर विपक्ष को इससे परेशानी क्यों है? कभी कहा जा रहा है कि नीति आयोग की बैठक में नहीं बैठेंगे, तो वहीं दूसरी तरफ Nitish Kumar तो ये तक कह चुके हैं कि नए संसद भवन की जरूरत ही नहीं थी।
देखिए, मैं सबसे पहले तो हमारे देश के प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र Modi जी को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ, जिन्होंने इतना अच्छा कार्य किया है कि हमारे देश को निन्यानवे साल पुरानी संसद जो कि बिल्कुल झज्जर होने वाली थी और प्रधानमंत्री ने उसका ख्याल रखते हुए एक नई संसद का निर्माण किया है और इतिहास में मतलब सुनहरी अक्षरों में अपना नाम दर्ज कराया है। दूसरी तरफ Nitish Kumar जी हों, केजरीवाल जी हों या विपक्ष हो या कोई और हो, वो उनके पास कोई मुद्दा नहीं है, उनके पास Modi जी के खिलाफ कोई मुद्दा नहीं है। मैं इतिहास में आज तक के जितने भी प्रधानमंत्री देखे हैं, किसी भी अभी प्रधानमंत्री ने हमारे देश के प्रधानमंत्री के पैर छुए, उन्होंने अपना आशीर्वाद लिया उनसे, Modi जी से, तो इन लोगों को बहुत ज़्यादा जलन हो रही है। Modi जी की प्रशंसा होनी चाहिए। और मैं बहुत इंटरव्यू देख रहा हूं जिसमें कह रहे हैं कि Modi जी को उद्घाटन नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? पार्लियामेंट के मेंबर हैं, देश के प्रधानमंत्री हैं। मैं नेताओं से पूछना चाहता हूं, ऐसे कई राज्य हैं जिसमें आपने शिलान्यास किया लेकिन उसमें उपराज्यपाल को आपने आमंत्रित नहीं किया, तो क्या आप अपने गिरमान में मतलब झांकिए ना। पहले आप Congress के लोगों ने उद्घाटन किया, उसके बाद जो है Mamata दीदी ने उद्घाटन किया तो जब गवर्नर को नहीं बुलाया, और उसके बाद कई उद्घाटन ऐसे हुए जिसमें हमारे गवर्नरों को नहीं बुलाया गया। तो हमारे देश के प्रधानमंत्री ने एक इतिहास रचा है और आने वाली पीढ़ी देश के प्रधानमंत्री को सुनहरे अक्षरों में याद करेंगी। और इसी बौखलाहट के चक्कर में ये 20-22 कुछ भी नहीं है, इनके साथ कुछ लोग नहीं है। ये सोच रहे हैं कि हमारे साथ बहुत लोग हैं, देश के प्रधानमंत्री के साथ हजारों करोड़ों लोग हैं।
सर, Congress सबसे बड़ी पार्टी है, पर Congress के नेता सबसे ज्यादा विरोध कर रहे हैं और Rahul Gandhi की तरफ से ही सबसे पहले सवाल उठाया गया था नए संसद भवन को लेकर।
देखिए, Rahul Gandhi जी क्या कहते हैं क्या नहीं कहते हैं, उनकी बात का कुछ वो नहीं मान, महत्व नहीं दिया जाना चाहिए। हमारे देश के प्रधानमंत्री जो आज कर रहे हैं वो बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं और उन्होंने पार्लियामेंट को अपने लिए नहीं बनवाई है, उन्होंने आ, आने वाली जनरेशन के लिए, आने वाले सांसदों के लिए, आने वाले मंत्रियों के लिए ये सुविधा का कराई है और इसकी बहुत ज़रूरत थी। हमारे देश के प्रधानमंत्री ने एक ये अच्छा कार्य किया है, मैं इसकी सराहना करता हूँ। साथ ही साथ मैं Congress को, Mamata बनर्जी को या जो अन्य पार्टीज का विरोध कर रही हैं उनको बताना चाहता हूँ कि आप तो कुछ करते नहीं हैं, तो देश के प्रधानमंत्री को तो कुछ करने दीजिए ना आप लोग।
सर, ये बारह पार्टियों में से कुछ ऐसे भी नेता, यानी कि बारह बाईस जो गुट हैं, इनमें से कुछ ऐसे भी नेता हैं जो कि नए संसद भवन का समर्थन कर रहे हैं। पर इसी बीच में अखिलेश यादव ने तो ये तक कह दिया कि ये सिर्फ मुद्दा भटकाने के लिए इनॉग्रेशन किया जा रहा है, इससे जनता के लिए कोई लाभ तो हो नहीं रहा है।
देखिए, आने वाले जो सांसद होते हैं, जो चुन कर के आते हैं, उन्हें जनता चुन करके भेजती है और उनके लिए सुविधा करी है प्रधानमंत्री ने। अगर वो सुविधाएं होंगी तभी तो लोगों के काम ये लोग कर पाएंगे। सांसद चाहे उसमें अखिलेश का हो, चाहे उसमें मायावती का हो, चाहे उसमें Congress का हो, कोई भी हो, बैठेंगे तो उसमें सब ना। खाली Modi जी ने अपने लिए तो नहीं बनवाई ना कि अपने लिए संसद बनवा ली और अपना आराम करेंगे Modi जी। अरे आप सब लोगों की सुविधा के लिए Modi जी ने ये कार्य किया है। आपको शर्म आनी चाहिए, आप लोगों को शर्म आनी चाहिए Modi जी पर उंगली उठाते हुए। पहले आप अपने गिरबान में झांकें कि आप किस चीज़ का विरोध कर रहे हैं और मुद्दा किस चीज़ का भटकाना चाह रहे हैं। भाई, मुद्दा किस चीज़ का भटका रहे हो आप? Modi जी को क्या जरूरत पड़ी है? अभी तीन देशों की यात्रा करके आए और उन्होंने हमारे देश का नाम कोने कोने में, खुद अमेरिका के राष्ट्रपति हमारे देश के प्रधानमंत्री Modi से मिलने गए और वो उन्होंने ऑटोग्राफ मांगा। इससे बड़ी गर्व की बात क्या है? आप अपने राजीव गांधी जी की छतरी दिखा रहे हैं कि कभी अमेरिका के राष्ट्रपति ने उनकी छतरी खोली थी। अरे हमारे देश के प्रधानमंत्री के तो पैर छुए हैं। मैं चैलेंज देना चाहता हूं Congress को और अन्य पार्टी के नेताओं के जिनके प्रधानमंत्री रहे हैं, एक फोटो, एक फोटो मुझे दिखा दो कभी किसी के देश के प्रधानमंत्री ने किसी देश के प्रधानमंत्री के पैर छुए हों, तो मैं आज ही इस्तीफा दे दूं आपने वर्ल्ड पीस हारमोनी से।
सर, इसी के साथ अभी आपने Congress का जिक्र किया है, पर आज Congress के नेता ही गुलाम नबी आजाद से लेकर प्रमोद कृष्णम आ, उनकी तरफ से भी कहा गया है कि Congress की तरफ से ये मांग रखी गई थी, उनके नेताओं ने भी कई बार कहा कि नए संसद भवन की देश को ज़रूरत है। आज अगर मोदी सरकार के द्वारा नई संसद भवन को बनवा दिया गया है तो सवाल उठाए जा रहे हैं, ये तक कहा जा रहा है कि करोड़ों रुपए का फिजूल खर्चा किया गया है। और वहीं दूसरी तरफ कल जो तमिलनाडु से विद्वान आने वाले हैं जो Sengol को पीएम नरेंद्र मोदी को सौंपेंगे, उसको लेकर भी कहा जा रहा है कि ये राजाशाही अपना रहे हैं पीएम नरेंद्र मोदी।
देखिए, ये बिल्कुल इनके पास कोई विरोध करने का मुद्दा नहीं है, ये विरोध जानबूझ करके कर रहे हैं क्योंकि इनके पास कोई मुद्दा नहीं है, भटक चुके हैं ये लोग। मोदी जी की प्रशंसा इतनी हो रही है, देश ही नहीं विदेशों में भी, पूरे वर्ल्ड में मोदी जी की प्रशंसा हो रही है। और हम मुस्लिम समाज के लोग इस बात से बहुत खुश हैं कि जैसा मोदी जी कार्य कर रहे हैं, आज तक सत्तर सालों में Congress ने भी कोई कार्य नहीं किया। और इसीलिए ये लोग आज मोदी जी ये अपने लिए नहीं बना रहे हैं, ये आपके हर पार्टी का सांसद इसमें बैठेगा, Congress, BJP, हर दल का सांसद इसमें बैठेगा। मोदी जी को मैं धन्य धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने इतनी बड़ी वो की, और कोई फिजूल खर्चा नहीं है। ये फिजूल खर्चा तो केजरीवाल ने किया चौवन करोड़ रुपए का। हमारे मोदी जी ने तो पार्लियामेंट बनाई, उसमें आप पार्टी के नेता भी बैठेंगे, उसमें Congress के भी, हर दल के नेता बैठेंगे, हर हर समाज के नेता बैठेंगे। कोई पार्लियामेंट मोदी जी ने अपने लिए नहीं बनवाई है। ऐसी सोच को सलाम करना चाहिए और समर्थन करना चाहिए। ऐसे आप गलत गलत कर रहे हैं। आपको खड़े होकर के मैं सभी पार्टियों से अपील करना चाहता हूं कि आएं और मोदी जी के कार्य की सराहना करें और आप आकर के उन्हें बधाई दें सब।
तो सर, आप इस पर क्या कहेंगे, जो तमाम पहलवान इतने महीनों से यानी कि जंतर मंतर पर बैठे हैं और वो ये बात भी कहते हैं कि उन्होंने देश को गौरवान्वित किया है कई बार, पर आज वही जो पहलवान है वो ये कह रहे हैं कि हम खाप पंचायतों के साथ मिलकर कल संसद का घेराव करेंगे।
देखिए, वो पहलवान तो Congress की सोची समझी एक चाल है। देखिए, वो जो बैठे हैं, अगर जब सुप्रीम कोर्ट में मामला है, जब थाने में मामला है, तो कोर्ट पे फैसला छोड़ देना चाहिए और कोर्ट के ऊपर करना चाहिए, ना कि इनको मॉडल मिला तो हमारे देश के प्रधानमंत्री ने इन्हें सम्मानित किया, बुलाया, चाय पे इनका हौसला बढ़ाया और देश के प्रधानमंत्री ने, देश की जनता ने इनका खर्चा उठाया। आज ये उसी प्रधानमंत्री का विरोध कर रहे हैं, तो ये राजनीतिक कर रहे हैं। और एक ना एक दिन इनमें से कोई ना कोई, मैं आपको बता दूंगा कि Congress से हरियाणा से ये चुनाव भी लड़ेंगे, Congress की मिली भगत है ये।
तो सर, आपको क्या लग रहा है कि आज जो विरोध किया जा रहा है वो चुनावों से प्रेरित होकर किया जा रहा है कि 2024 में चुनाव आ रहे हैं लोकसभा के, इसीलिए?
देखिए, इनके पास, विपक्ष के पास जो है ना, कोई भी मुद्दा नहीं है, तो मोदी जी को ये मुद्दा बनाते हैं। लेकिन मोदी जी एक महान और एक देवता इंसान है, उनके साथ भगवान है, ईश्वर है, अल्लाह है, वाहिगुरु है, क्रिश्चियन है, हम सब उनके साथ हैं। अल्लाह ताला उन्हें खूब लंबी उम्र दे और उन्हें आगे ऐसे काम करने की सराहना दे और इन विपक्षी दलों को बुद्धि दे। मैं तो यही दुआ अल्लाह ताला से करूँगा कि इन्हें बुद्धि दे, ये विरोध ना करें, ये अच्छा कार्य है। और ये पहलवानों से भी अपील करना चाहूँगा कि आप संसद का घेराव ना करें, आप प्रधानमंत्री का हौसला बढ़ाएं। आप अगर मेडल जीत करके लाएँ तो उसमें भी प्रधानमंत्री की कहीं ना कहीं मेहनत है और जिस जो आरोपी है उसके खिलाफ ऑलरेडी मुकदमा दर्ज हो चुका है, एफआईआर लॉज है, सुप्रीम कोर्ट और पुलिस पे भरोसा रखें, प्रशासन पे भरोसा रखें, आपके साथ इंसाफ होगा।